जिसका नाम है Lakshya basic knowledge hub. तो आज की क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं filter and sorting. Filter and sorting क्या होती है गाइस, मैं आपको बताना चाहती हूँ। सबसे पहले तो हम अपने डेटा को अरेंज करने को कहते हैं SORTING. हम इसे Z to A, A to Z और अपनी सुविधा के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं। तो कैसे वो देखिए आप, जैसे मैंने ये डेटा बना के रखा है ऑलरेडी, ये मेरे यहाँ पे 84 तक के डेटा है। मैं यहाँ पे एक काम करती हूँ, आपको सॉर्ट करके दिखाती हूँ। ये रैंडमली लिए हैं गाइज हमने, जैसे बी है, ए है। मुझे यदि इसको सॉर्ट करना है तो मैं SORTING AND FILTER पे जाऊंगी, कस्टम सॉर्ट पे जाऊंगी। सॉर्ट बाय पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सीरियल नंबर दिख रहा है, ऐप नंबर दिख रहा है, नेम दिख रहा है। ये क्यों दिख रहे हैं गाइज? ये जो हेडिंग आपने यहाँ पे डाली है ये बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डिस्प्ले होती है। तो जैसे कि मुझे यहाँ पे इसको नेम वाइज सॉर्ट करना है अल्फ़ाबेटिकली, तो मैं यहाँ से नेम पे क्लिक कर दूंगी। ए टू जेड यदि मुझे अल्फ़ाबेटिकल रखने हैं और मैं इसको ओके कर दूंगी। तो गाइज आप देखेंगे आपका पूरा डेटा जो है ए ए ए अल्फ़ाबेट से सॉर्ट हो गया और इन्हीं के साथ इनके सब्जेक्ट भी साथ में सॉर्ट हो जाते हैं। तो ये तो हुई आपकी सिंपल SORTING गाइज। आपको इसमें सिर्फ एक ड्रॉबैक ये होता है कि आपका सीरियल नंबर सिर्फ चेंज हो जाता है, आपको सीरियल नंबर दोबारा डालना पड़ता है। उसके बाद मैं आपको ये बताना चाहती हूँ गाइज, यदि हमारा डेटा अल्फ़ाबेटिकली अरेंज हो, अल्फ़ाबेटिकली अरेंज होने के बाद यदि हम चाहते हैं हमारी ये सब्जेक्ट ऊपर नीचे हो गई, सब्जेक्ट वाइज भी अरेंज हो, उसके लिए हम क्या करेंगे गाइज, वापस हम कहाँ जाएंगे, SORTING पे। SORTING पे जाने के बाद कस्टम सॉर्ट पे आप देख सकते हैं, कस्टम सॉर्ट पे क्लिक करने के बाद एक विंडो ओपन होगी। आप बहुत ध्यान से देखेंगे, आप यहाँ पे सॉर्ट बाय में नेम करेंगे। यदि हमारी हेडिंग्स नहीं दिखती हैं तो हम यहाँ आप देख सकते हैं माय डेटा हेडर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कॉलम 1 2 3 दिखेगा। माय डेटा हेडर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपने जो हेडिंग्स डाली होंगी वो डिस्प्ले होंगी। अब जैसे मैंने पहला लगाया था नेम वाइज, तो मैं इसको वैसा ही रहने देती हूँ गाइस। अब मुझे यदि एक लेवल और ऐड करना है तो मैं ऐड लेवल पे जाऊंगी तो आप देखेंगे यहाँ पे सेकेंड लेवल ऐड हो गया जिसका नाम है देन बाय। मीन्स हमें दोबारा SORTING किसके अकॉर्डिंग, यदि नेम वाइज SORTING होगी तो अलॉटेड कोर्स वाइज SORTING होगा। इस अलॉटेड कोर्स को भी हमें ए टू जेड चाहिए, जेड टू ए चाहिए, हम वो सेट कर लेंगे और गाइस हम क्या कर देंगे, ओके। अब आप देखेंगे कि आपकी जितनी भी SORTING है वो इस तरह से हो गई है, कोर्स वाइज हो गई है, है ना। मैं आपको एक और तरह से इसको सॉर्ट करके दिखाना चाहती हूँ गाइस। जैसे ये भी हो सकता है कि हम पहले यहाँ पे ये सेट करें कि अलॉटेड कोर्स आए और सेकंड फील्ड में हम यहाँ ले लें नेम आए, और जैसे ही हम ओके करेंगे आप देखेंगे हमारे ये A alphabet, B alphabet, C alphabet आ रहे हैं। और ये देखिए बायोकेमिस्ट्री के दो स्टूडेंट थे, तीन, फिर बायोटेक्नोलॉजी लाइन से हमारे कोर्सेज भी अरेंज होके आ गए। तो इस तरह से जो है आप SORTING कर सकते हैं। अब उसके बाद मैं आपको FILTER दिखाना दिखाना चाहती हूँ गाइस। SORTING और एक तरीके से होती है गाइस, जैसे कहीं कहीं सपोज हमने यहाँ पे ये कुछ फिल कलर दिया हुआ है, ये हमारे कुछ बच्चे ऐसे हैं जो स्पेशल हैं और मैं इनके अकॉर्डिंग बीच बीच में हमने इनको ऑलरेडी किसी वजह से कलर किया हुआ था इनको पहचानने के लिए। मैं यहाँ से आपको करके दिखाती हूँ। अब मुझे यदि इसके अकॉर्डिंग सॉर्ट करना है तो मैं क्या करूँगी गाइस, कस्टम सॉर्ट पे जाऊँगी। कस्टम सॉर्ट पे जाने के बाद ऐड लेवल पे जाऊँगी। तो गाइस देखिए लेवल बीच में आ रहा है, बीच में मुझे नहीं चाहिए तो मैं डिलीट लेवल करूँगी। यहाँ पे क्लिक करके मैं ऐड लेवल करूँगी तो वो नीचे आ जाएगा। नीचे आने के बाद मेरा जो सब्जेक्ट है वो मेजर सब्जेक्ट वाइज हो, तो मैंने यहाँ पे मेजर पे कलर किया है। अब मेजर में आप देखेंगे यहाँ पे आ रहा है cell colour, font colour, cell icon. जैसे सेल कलर पे जाएँगे तो वो यहाँ से पूछेगा कि कौन सा सेल कलर आपको चाहिए। मुझे हाईलाइटेड येलो वाला चाहिए तो मैं हाईलाइटेड येलो पे क्लिक करूंगी। अब यहाँ पे वो दिखा रहा है आपको ऑन टॉप चाहिए कि ऑन बॉटम, मुझे ऑन टॉप चाहिए, मैंने ओके कर दिया। तो आप देखेंगे ये सब्जेक्ट वाइज टॉप पे आएंगे वो बच्चे। और यदि मुझे नेम वाइज और अल्फ़ाबेटिकली SORTING नहीं चाहिए, वो हटानी है, तो मैं यहाँ पे जाऊंगी, इसको डिलीट लेवल कर दूंगी और यहाँ पे भी जाकर के डिलीट लेवल कर दूंगी। केवल मुझे ये वाली चाहिए, मैं ओके करूंगी। तो आप देखिएगा इस मेरे पूरे हाईलाइटेड कैंडिडेट्स ऊपर सॉर्ट हो गए। तो इस तरह से मैं पर्टिकुलरली किसी एक सब्जेक्ट को colour wise, font wise, cell wise जो है सॉर्ट कर सकती हूँ। अब मैं आपको दिखाना चाहती हूँ FILTER। FILTER के लिए हमें क्या करना है गाइज, आपको सिर्फ SORTING AND FILTER पे जाना है और FILTER पे क्लिक करना है, या तो कंट्रोल शिफ्ट एल दबाना है। आप देखेंगे FILTER पे क्लिक करते ही आपके हर, अ, टॉप जो आपकी हेडिंग्स है उन पे यहाँ पे एक फनल बन के आ रहा है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट आती है गाइज। आपको जैसे भी सॉर्ट करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे मुझे सपोज इन्हें एप्लीकेंट वाइज सॉर्ट करना है तो मैं यहाँ से FILTER लगाना है, तो मैं यहाँ से एप्लीकेंट वाइज नंबर FILTER के ग्रेटर देन टॉप टेन इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। मुझे यदि अल्फ़ाबेटिकली FILTER लगाना है तो मैं यहाँ से नेम वाइज FILTER कर सकती हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा इक्वल्स टू या कुछ भी चीज़ें, या मुझे एंड कुछ कंटेन कैरेक्टर पर्टिकुलर ए वाले नाम चाहिए तो मैं यहाँ से वो कर सकती हूँ गाइस। अब अलॉटेड कोर्स, सपोज मुझे कोर्स वाइज FILTER लगाना है, मुझे ये देखना है कि मेरे इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स के कितने बच्चे हैं, तो मैं सिलेक्ट ऑल से क्लिक हटा दूंगी गाइस और मैं सिर्फ यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक करूंगी और ओके करूंगी तो सिर्फ मेरे इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स के ही बच्चे शो होंगे। अब आप देखेंगे कि आपका पूरा डेटा हिडन हो चुका है, केवल इलेक्ट्रॉनिक्स का डेटा शो हो रहा है। तो वो आप कहाँ से रिमूव करेंगे गाइज, उसके दो तरीके हैं। एक तो आप SORTING AND FILTER पे जाकर के FILTER पे क्लिक कर दीजिए या क्लियर पे क्लिक कर दीजिए।
या तो फिर आपने जिस कॉलम पे फ़िल्टर लगाया हुआ था गाइस, जैसे मैंने अलॉटेड कोर्स पे लगाया हुआ था तो यहाँ पे ये फनल बन के आ रहा है गाइस। आप इस फनल पे क्लिक करके क्लियर फ़िल्टर करेंगे तो आपका पूरा डेटा वापस आ जाएगा। अब सपोज़ मुझे पर्टिकुलर कोई दो सब्जेक्ट पे फ़िल्टर लगाना है, मुझे सी ए और सी सी ए सी एस दोनों के बच्चे देखने हैं तो मैंने ओके पे क्लिक किया तो आप देखेंगे केवल सी ए सी एस के बच्चे फ़िल्टर होके दिखाई दे रहे हैं, बाकी बच्चे हिडन हो गए। फिर मैं आपको इसको क्लियर फ़िल्टर करके दिखाती हूँ गाइज़। इसी तरह से मुझे यदि मेजर सब्जेक्ट वाइज फ़िल्टर लगाना है तो मैं यहाँ जाऊँगी। अब सपोज़ मुझे मेजर सिर्फ़ बॉटनी के बच्चे चाहिए तो मुझे क्या करना है, फ़िल्टर पे जाना है गाइस, फिर बॉटनी पे जाना है और गाइस क्या कर देना है, ओके। आप देखिए जितने बच्चों का मेजर सब्जेक्ट बॉटनी है वो उसके अकॉर्डिंग सॉर्ट। आप यहाँ से इस डेटा को कॉपी करके दूसरी शीट में पेस्ट कर सकते हैं, उससे आपकी मेजर बॉटनी की नई शीट सीधे सीधे तैयार हो जाएगी। वापस मैं यहाँ फनल पे चलती हूँ। सपोज मुझे सिर्फ केमिस्ट्री के देखने हैं तो मैं यहाँ से भी क्लिक हटा दूँगी, यहाँ से भी क्लिक हटा दूँगी और केमिस्ट्री पे क्लिक करूँगी और ओके करूँगी। तो आप देखेंगे सिर्फ मेजर केमिस्ट्री के। अब मेजर केमिस्ट्री में भी कितने बच्चों ने माइनर मैथ्स लिया है मुझे वो देखना है, तो मैं यहाँ से माइनर मैथ्स पे क्लिक करूँगी और ओके करूँगी। तो देखिए मेजर केमिस्ट्री के साथ मेजर मैथ्स इतने लोगों, सॉरी माइनर मैथ्स इतने लोगों का है। तो इस तरह से मैं पहले यहाँ से क्लियर फ़िल्टर करूँगी, फिर गाइज मैं यहाँ से क्लियर फ़िल्टर करूँगी। तो इस तरह से मैं पूरे डेटा को एनईपी के सब्जेक्ट्स को मेरे पास जो लिस्ट है उसके according major minor subject wise filter लगा सकती हूँ। अब मुझे सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट निकालना है कि कितने लोगों ने जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन इलेक्टिव में ऑब्टेन किया है, तो मैं सीए पे क्लिक करूंगी, ओके पे क्लिक करूंगी। गाइस वन टू थ्री, तीन स्टूडेंट्स ने ओपन इलेक्टिव में ऑब्टेन किया है कंप्यूटर एप्लीकेशन। इस तरह से यदि मुझे कोई और सब्जेक्ट देखना है तो मैं वो भी लगा सकती हूँ। इसी तरह से मैं पहले यहाँ से जाकर के क्लियर फ़िल्टर करूँगी, मुझे वोकेशनल सब्जेक्ट देखना है तो मैं यहाँ से फ़िल्टर लगाऊँगी। जो भी फ़िल्टर लगाने हैं मैं यहाँ से इजीली लगा सकती हूँ। अब सपोज़ मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मुझे कलर वाइज फ़िल्टर लगाना है, तो मैं यहाँ जाऊँगी गई। सपोज़ मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ों को और दूसरा कलर दे दिया, मैं ये वाला फॉर्मेट पेंटर इसमें कर देती हूँ ताकि वो नॉर्मल हो जाए। सपोज़ मैंने यहाँ पे कलर दे दिया, यहाँ पे कोई हाईलाइट कलर दे दिया, यहाँ पे कोई हाईलाइट कलर दे दिया और दूर दूर दे दिया। अब मुझे फ़िल्टर करना है कलर वाइज, तो मैं मेजर सब्जेक्ट पे जाऊंगी, फनल वाले ऑप्शन पे जाऊंगी, टेक्स्ट फ़िल्टर पे जाऊंगी या फ़िल्टर बाय कलर। अगर आपको टेक्स्ट के अकॉर्डिंग फ़िल्टर लगाना है गाइस तो आप टेक्स्ट फ़िल्टर पे जाएंगे, कलर फ़िल्टर लगाना है तो आप कलर फ़िल्टर पे जाएंगे। देखिए गाइस मैंने यहाँ पे ये वाले पे क्लिक किया तो आपके कलर वाइज फ़िल्टर होके आ जाएगा डेटा। इस तरह से मैं क्लियर करूंगी तो वो क्लियर हो जाएगा। तो आप कलर वाइज भी फ़िल्टर लगा सकते हैं, नंबर वाइज भी फ़िल्टर लगा सकते हैं। सपोज ये मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं, मैंने इनको ये कुछ नंबरिंग दे के रखे हैं परसेंट वाइज, सपोज़ ये इनके परसेंट है और मुझे परसेंट वाइज FILTER लगाना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी गाइस और FILTER पे जाऊँगी। देखिए इस तरह से, तो ये आप मेरे FILTER आ गए। अब मैं इसमें यहाँ पे क्लिक करती हूँ, मैं आपको यहाँ पे और भी कुछ नंबर्स फिल कर देती हूँ। ये देखिए गाइस, अब मुझे इसमें से सिर्फ टॉप थ्री बच्चे अगर निकालने हैं तो मैं नंबर FILTER पे जाऊंगी, टॉप टेन पे जाऊंगी गाइस। कहाँ जाऊंगी? टॉप टेन पे। अब टॉप टेन में से अगर मुझे सिर्फ तीन बच्चे निकालने हैं तो मैं टॉप थ्री पे क्लिक करके ओके करूंगी। देखिए गाइस, आपके ये टॉप थ्री बच्चे आ गए। टॉप थ्री में टॉप फोर क्यों आ रहे हैं? क्योंकि चारों बच्चों के एक से परसेंट थे। मैं आपको, अ, क्लियर FILTER करके दिखाती हूँ। सपोज जैसे मैं यहाँ से सिर्फ 96 वाले देखना चाहती हूँ तो मैं यहाँ से कहाँ क्लिक कर दूंगी? 96 पे। अब मैं इनके परसेंट आपको कुछ चेंज करके दिखाती हूँ। सपोज मैंने इसको कर दिया 85 और इसको कर दिया 89 और इसको कर दिया 97। अब मैं यहाँ से आपको क्लियर FILTER करके दिखाती हूँ। वापस कहाँ जाएंगे हम? नंबर FILTER टॉप टेन पे। टॉप टेन की जगह हम यहाँ पे क्या कर देंगे? टॉप थ्री एंड क्या कर देंगे गाइस? ओके। आप देखिए अभी भी आपके दो स्टूडेंट्स के नेम नंबर्स एग्जैक्ट सेम है, इसीलिए वो थ्री में ही उनको काउंट कर रहा है। तो इस तरह से आप top three, top four, top ten कितने भी लगा सकते हैं। इसको कहते हैं number FILTER। Less than equal लगाना है आपको, सपोज लेस देन निकालने हैं। मैं आपको पहले यहाँ का FILTER क्लियर करती हूँ, फिर दिखाती हूँ गाइस। जैसे मैं यहाँ पे गई, नंबर FILTER पे गई, मुझे सपोज लेस देन एट्टी, अ, चाहिए तो मैंने यहाँ पे क्या टाइप कर दिया, लेस देन और एट्टी। ओके, आप देखिए लेस देन एट्टी आपके पूरे आ जाएंगे। वापस मैं यहाँ चलती हूँ, क्लियर FILTER करती हूँ। इस तरह से जो है मैं पूरे SORTING AND FILTER का यूज़ करते हुए EXCEL को बहुत ही आसानी से पूरे डेटा को अरेंज कर सकती हूँ।